हेलो स्टूडेंट, इससे पहले वाले वीडियो में हम लोगों ने पेज नंबर फिफ्टीन को कंप्लीट किया था। आई होप सभी बच्चों को समझ में आया होगा। इस पेज को हम लोग कंप्लीट कर चुके हैं। आज हम लोग पेज नंबर सिक्सटीन को सॉल्व करेंगे। ये भी ऐड है, ऐड से रिलेटेड इसमें क्वेश्चन है। इस तरीके से देखिए, फर्स्ट हम लोग सॉल्व करते हैं। फर्स्ट यहाँ पर हम लोग पहले सॉल्व करते हैं। देखिए ये टेंस है, वंस है, इस तरीके से लिखा हुआ है। आपको ऐड करना है, जैसे पहले ऐड करते थे उसी तरीके से, बस थोड़ा सा चेंज है। फाइव और सेवन को ऐड करने पे क्या आएगा, तो देखिए यहाँ पर दिया हुआ है फाइव एंड सेवन को ऐड करने पर आएगा ट्वेल्व। तो ट्वेल्व का जो टू है हम लोग यहाँ लिखेंगे, वन को हम लोग नहीं लिखेंगे, वन यहाँ पर नहीं लिखेंगे, वन ये यहाँ पर ऐड हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पर नेक्स्ट में दिखाया हुआ आपका, ये वन चला गया यहाँ पर, टू लिख दिए और वन गया यहाँ पर, ये ट्वेल्व का वन यहाँ पर है। ठीक है, ये यहाँ पर। अब वन और टू को ऐड करने पे क्या आएगा, थ्री आएगा, और थ्री में फिर वन ऐड कर दिए तो क्या आएगा, फोर आएगा। तो यहाँ पर हो गया फोर। देखिए इस तरीके से यहाँ पर, यानी कि आया आंसर फोर्टी टू। उसी तरीके से ये सॉल्व करना है ऐड। तो नाइन और टू को ऐड करने पे क्या आएगा, तो बहुत इजी आपको पता है ना, टू ले लीजिए, छोटा डिजिट जो है उसको अपने फिंगर पे ले लीजिए, तो टू ले लेंगे, वन टू, नाइन के बाद क्या आता है, टेन इलेवन, इलेवन का वन यहाँ लिख देंगे और यहाँ एक जो यहाँ पे वन लिखना था ये चला जाएगा यहाँ पर। ठीक है, यहाँ वन वन इलेवन नहीं लिखेंगे, वंस वाला वन लिखेंगे और यहाँ का जो वन टेंस वाला है यहाँ पर चला जाएगा और इसमें इस वन में जुड़ जाएगा। तो ये वन और ये वन मिल के क्या हो गया, टू हो गया। वन एंड वन ऐड करने पे क्या हो गया, टू। ठीक है, उसी तरीके से नेक्स्ट क्वेश्चन बनाते हैं। सेवन और सिक्स को ऐड करने पर क्या आएगा, तो सिक्स को ले लीजिए फिंगर पे, one two three four five six. Seven के बाद क्या आता है, eight nine ten eleven twelve thirteen. तो थर्टीन का थ्री यहाँ लिख देंगे, वन थ्री थर्टीन होता है ना, तो थ्री यहाँ लिख देंगे, वन चला गया यहाँ पर। देखिए इस तरीके से वन यहाँ आ गया। अब वन और थ्री को प्लस करेंगे, ऐड करेंगे तो क्या आएगा, वन और थ्री को ऐड करेंगे तो क्या आएगा, फोर आएगा। तो फोर यहाँ पर।
फिर नेक्स्ट समझाती हूँ। फाइव एंड फाइव है तो फाइव और फाइव को ऐड करने पे क्या आएगा? टेन आएगा, ठीक है? तो टेन का ज़ीरो यहाँ लिख देंगे और ये वन चला गया यहाँ पर, ठीक है? टेन का वन जो यहाँ लिखने वाले थे वो हम लोग यहाँ नहीं लिखेंगे, यहाँ लिख दिए, ठीक है? तो वन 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 तो वन एंड वन मिलके क्या हुआ? टू हो गया, ऐड हो गया। टू में फिर वन जोड़ दिए, ऐड कर दिए तो क्या आएगा? थ्री, यानी कि आंसर आया थर्टी। फिर उसी तरीके से फोर और एट है तो ऐड करेंगे तो क्या आएगा? ट्वेल्व आएगा। तो ट्वेल्व का टू यहाँ लिख देंगे, वन गया यहाँ पर, इसको यहाँ पे प्लस कर देंगे। तो वन एंड थ्री इन दोनों को ऐड करने पे क्या आएगा? फोर आएगा। फोर में वन फिर ऐड किए तो क्या आएगा? फाइव, यानी कि फिफ्टी टू। उसी तरीके से फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है सिक्स एंड फाइव, सिक्स और फाइव को ऐड करने पर क्या आएगा? तो सिक्स है और फाइव है, इन दोनों को ऐड करेंगे तो आएगा इलेवन। इलेवन का वन यहाँ लिख दें, ये वन गया यहाँ पर, इस तरह से, ठीक है। अगर आपको याद रहता है माइंड में नंबर डिजिट तो अच्छी बात है, अगर नहीं है तो यहाँ पे लिख दीजिए ताकि आपको कंफ्यूजन ना हो। तो यहाँ पे इलेवन आंसर आया तो इलेवन का वन यहाँ लिख दिए और टेंस वाला जो वन था वो यहाँ लिख दिए। वन और फोर को ऐड करेंगे तो क्या आएगा? फाइव आएगा। फाइव में फिर टू को प्लस करेंगे तो क्या आएगा? सेवन आएगा। तो यहाँ पर लिख दें सेवन, यानी कि हमारा आंसर आया सेवेंटी वन। फिर नेक्स्ट सॉल्व करते हैं। ये पेज हम लोग खुद बनाते हैं। नेक्स्ट जो page number page number seventeen है वो आप लोग खुद से सॉल्व कीजिएगा। ये सारे क्वेश्चन हैं। ये पेज को, पेज नंबर सिक्सटीन को मैं सॉल्व कर रही हूँ, आप लोग को दिखा रही हूँ किस तरीके से सॉल्व करना है। एट और टू है तो इन दोनों को ऐड करने पे क्या आएगा? टेन आएगा। टेन का ज़ीरो यहाँ लिखेंगे, वन चला जाएगा टेंस में। फिर वन एंड टू इन दोनों को ऐड किए तो क्या आएगा? थ्री। थ्री में फिर वन जोड़ दिए तो क्या आ जाएगा? फोर, ठीक है। उसी तरीके से नेक्स्ट क्वेश्चन है, सेवन है और फोर है, इन दोनों को ऐड करेंगे तो क्या आ जाएगा? फोर फिंगर पे ले लीजिए, one two three four, seven के बाद क्या आता है? एट नाइन टेन इलेवन, तो इलेवन का वन यहाँ लिख देंगे और ये वन चला जाएगा यहाँ पर। अब वन और फाइव को ऐड करेंगे तो क्या आएगा? सिक्स आएगा। सिक्स में फिर टू को ऐड किए तो क्या आ जाएगा? एट आएगा।
है ना? समझ में आ रहा है? बहुत ही सिंपल है, बहुत इजी है, कोई दिक्कत नहीं होगा बनाने में, बस ध्यान से देख लीजिए कैसे बनाना है। फिर फाइव और सेवन को ऐड करेंगे तो क्या आएगा? ट्वेल्व आएगा, तो टू यहाँ लिख देंगे, वन यहाँ पर चला जाएगा, ठीक है। अब देखिए वन और सिक्स को ऐड करेंगे तो क्या आएगा? सेवन आएगा, और सेवन में टू को प्लस करेंगे तो नाइन आएगा, यानी कि नाइन्टी टू। उसी तरीके से फिर नेक्स्ट है सिक्स एंड सिक्स को सिक्स में ऐड करेंगे तो क्या आएगा? ट्वेल्व आएगा, तो यहाँ लिख दे, ये वन चला गया यहाँ पर। अब देखिए वन और सिक्स है तो इन दोनों को ऐड करने पे क्या आएगा? सेवन, सेवन में फिर टू ऐड कीजिए, नाइन हो गया ना। उसी तरीके से नेक्स्ट क्वेश्चन है टू और नाइन है, इन दोनों को ऐड करेंगे तो क्या आएगा? इलेवन आएगा, हो गया। फिर वन यहाँ पे इलेवन का एक वन जो टेंस वाला था वो यहाँ आ गया, तो वन और सेवन को ऐड करें तो क्या आएगा? एट आएगा। एट में फिर वन ऐड किए तो क्या आएगा? नाइन। इसी तरीके से page number 17 को आप लोग को सॉल्व करना है। यह हम लोगों ने सॉल्व किया अभी आज के वीडियो में, सभी बच्चों को समझ में आ गया होगा। आज के वीडियो में इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में फिर हम लोग आगे पढ़ेंगे। Good bye, take care.